हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज के अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं वचन। अर्थात इस अध्याय में हम जानेंगे वचन किसे कहते हैं और कौन-कौन से होते हैं वचन। तो बच्चों, व्याकरण में संख्या का बोध कराने वाले शब्द वचन कहलाते हैं। वचन द्वारा ही संज्ञा के संख्या में एक या एक से अधिक होने का ज्ञान होता है। अर्थात जिससे हमें पता लगता है कि संज्ञा एक है या अधिक है, उससे ही हमें पता लगता है कि कौन सा वचन है। हमारे पास दो कॉलम है। पहला है बच्चा खेल रहा है, आगे बच्चे खेल रहे हैं। तोता पिंजरे में बंद है, तोते पिंजरे में बंद है। स्टेशन पर गाड़ी खड़ी है, स्टेशन पर गाड़ियाँ खड़ी हैं। सुमन के पास एक साड़ी है, सुमन के पास चार साड़ियाँ हैं। तो बच्चों, जो क वर्ग में शब्द आए हैं जैसे बच्चा, तोता, गाड़ी और साड़ी, इन शब्दों से एक वस्तु और प्राणी तथा ख वर्ग में जो वाक्य आए हैं उनमें जो शब्द हैं जैसे बच्चे, तोते, गाड़ियाँ और साड़ियाँ, इन शब्दों से एक से अधिक वस्तुओं और प्राणियों का बोध हो रहा है, अर्थात संख्या बताने वाले सभी शब्द वचन हैं। तो बढ़ते हैं आप वचन के भेद की ओर। तो कितने भेद होते हैं वचन के, आपको अच्छी तरह पता होगा। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। लेकिन फिर भी इन्हें थोड़ा सा हम जान लेते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे एक वचन क्या है। तो बच्चों, शब्द के जिस रूप से किसी एक वस्तु या प्राणी का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। सामने चित्र है हमारे, देखिए, पुस्तक एक है, चूहा एक है, गुब्बारा भी एक, पेंसिल भी एक है। तो क्या है ये? एक वचन। अब बढ़ते हैं बहुवचन की ओर। तो शब्द के जिस रूप से एक से अधिक वस्तुओं या प्राणियों का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। सामने चित्र, पुस्तकें कितनी हैं? तीन। चूहे चार हैं। गुब्बारे कितने हैं? तीन हैं। और पेंसिलें चार। तो ये क्या है? ये चित्र के माध्यम से भी हमें पता लग रहा है और इसमें जो शब्द दिए गए हैं उनसे भी हमें पता लग रहा है कि ये बहुवचन है। तो बच्चों, अब जान लेते हैं कि वचन की पहचान कैसे की जाए। बच्चों, वचन की पहचान मुख्यतः दो प्रकार से होती है। पहला है संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों द्वारा और दूसरा है क्रिया शब्दों द्वारा। आइए थोड़ा पहचान जान लेते हैं। जैसे एक वचन है बिल्ली भाग रही है, बहुवचन बिल्लियां भाग रही है। इसमें क्या है? संज्ञा के द्वारा पहचान हो रही है। देखिए, बिल्ली, बिल्लियां, ये क्या है? संज्ञा शब्द है। वह खेल रहा है, वे खेल रहे हैं। इसमें सर्वनाम द्वारा एक वचन और बहुवचन की पहचान हो रही है। जैसे वह और वे, इसे पता लग रहा है कि एक वचन और बहुवचन है। विद्यार्थी पढ़ता है, विद्यार्थी पढ़ते हैं। इसमें क्रिया के द्वारा एक वचन और बहुवचन का पता लग रहा है। पढ़ता है एक वचन, पढ़ते हैं बहुवचन, क्रिया शब्द है। तो बच्चों, एक वचन के स्थान पर बहुवचन का कैसे प्रयोग होता है अब ये जान लेते हैं।
तो इसके लिए पहला नियम है, किसी व्यक्ति के प्रति आदर प्रकट करने के लिए प्राय एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। जैसे हम अपने से बड़ों के लिए क्या करते हैं, एक वचन का प्रयोग नहीं करते, बहुवचन का प्रयोग करते हैं। जैसे पापा आ रहे हैं, पापा आ रहा है नहीं, पापा आ रहे हैं आदर के लिए। गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता हैं, बहुवचन का प्रयोग क्रिया में आएगा। दूसरा है अधिकार, अभिमान या बड़प्पन दर्शाने के लिए मैं के स्थान पर हम का प्रयोग किया जाता है। हम जो है बहुवचन है, लेकिन मैं नहीं आएगा, हम आएगा। जैसे कि हम अपनी कक्षा में सदैव प्रथम आते हैं, ये सम्मान जमाने के लिए है। हम तुम्हारी सहायता अवश्य करेंगे, तो इसमें सम्मान की भावना का पता लग रहा है। तीसरा है तू एक वचन शब्द है जिसका बहुवचन तुम है, किंतु आजकल तुम का प्रयोग प्राय एक वचन के रूप में किया जाता है। जैसे हर्ष तुम खूब मेहनत करो, अरे विनय तुम कब आए, यानी कि तुम बहुवचन होते हुए भी एक वचन में प्रयोग हो रहा है। अब इसमें कुछ विशेष बातें हैं जिन्हें जानना जरूरी है, तो वो समझ लेते हैं पहले। तो बच्चों, सदा एक वचन में प्रयोग किए जाने वाले शब्द जैसे जनता, वर्षा, पानी, दूध, घी, सत्य, झूठ, क्रोध, प्रज्ञा, बालू, धरती, आकाश, प्रेम, क्षमा, चांदी आदि, ये सब क्या है, सदा एक वचन में आने वाले शब्द हैं। और दूसरे सदा बहुवचन में प्रयोग किए जाने वाले शब्द हैं आंसू, प्राण, बाल, लोक, दर्शन, हस्ताक्षर, होठ, ये सब बहुवचन में आने वाले शब्द हैं, यानी कि ये शब्द बहुवचन में प्रयोग किए जाते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं वचन परिवर्तन की ओर। तो बच्चों, प्रत्येक भाषा में एक वचन से बहुवचन बनाने के निर्धारित नियम होते हैं, यानी कि सिस्टमैटिक तरीके से एक वचन को बहुवचन में बदला जाता है। हिंदी में एक वचन से बहुवचन बनाने के भी कुछ नियम हैं, आइए उन्हें जान लेते हैं। सबसे पहला नियम है आकारांत पुल्लिंग शब्दों के आ को ए में बदलकर। जैसे लड़का का बहुवचन लड़के, बस्ता का बस्ते, बच्चा का बच्चे, तोता का तोते, कमरा का कमरे, पंखा का पंखे, ए में बदल दिया, एक ही मात्रा लगाई और बहुवचन बन गया। दूसरा है इकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में या जोड़कर, यानी कि या और ऊपर चंद्र बिंदु लगाकर। जैसे नीति नीतियां, समिति समितियां, लिपि लिपियां, रात्रि रात्रियां, विधि विधियां, तिथि तिथियां। और आगे है अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अ को ऐ में बदलकर। जैसे आँख का आंखें, किताब का किताबें, दीवार का दीवारें, सड़क का सड़कें, नहर का नहरें, बेल का बेले। और अगला है ईकारांत स्त्रीलिंग शब्दों की ई को इया में बदलकर। जैसे रोटी रोटियां, घड़ी घड़ियां, धोती धोतियां, तितली तितलियां, रानी रानियां, मक्खी मक्खियां। आगे आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में आए जोड़कर।
जैसे माता माताएं, रचना रचनाएं, शाखा शाखाएं, कविता कविताएं, आत्मा आत्माएं, गाथा गाथाएं। आगे है आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के या को या में बदलकर, जैसे चिड़िया चिड़िया, चूहिया चूहिया, बिटिया बिटिया, कुटिया कुटिया, गुड़िया गुड़िया, बुढ़िया बुढ़िया। और आगे है अकारांत पुल्लिंग शब्दों में गण, वर्ग तथा जन को जोड़कर, जैसे अध्यापक अध्यापक गण, लेखक लेखक गण, पुरुष पुरुष वर्ग, पाठक पाठक वर्ग, प्रिय प्रियजन, विद्वान विद्वजन। तो बच्चों, ये तो हमने वचन पढ़े और जान लिए कि नियम कौन-कौन से होते हैं वचन परिवर्तन के, लेकिन एक बार आपके अभ्यास के लिए हम इस अध्याय को दोहरा लेते हैं। तो बच्चों, व्याकरण में संख्या का बोध कराने वाले शब्द वचन कहलाते हैं। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन तथा बहुवचन। शब्द के जिस रूप से किसी एक वस्तु या प्राणी का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। तो बच्चों, शब्द के जिस रूप से एक से अधिक वस्तुओं या प्राणियों का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। और वचन की पहचान मुख्यतः दो प्रकार से होती है, संज्ञा या सर्वनाम शब्दों द्वारा तथा क्रिया शब्दों द्वारा। और अधिकार, अभिमान या बड़प्पन दर्शाने के लिए मैं के स्थान पर हम का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है वचन अध्याय आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आप वचन परिवर्तन के नियम समझ गए होंगे। अब क्या करना है, इसका अभ्यास आपने लगातार जारी रखना है ताकि व्याकरण की कोई भी अशुद्धि ना होने पाए और परीक्षा में आप अच्छे अंक अर्जित कर पाए। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।